मैं doctor Shruti Goswami M S college Bikaner, music vocal. आज हम बीए पार्ट फ़र्स्ट ईयर के लिए उनके सिलेबस में से थ्योरी का जो पार्ट है, आपको पता होगा कि आपके सिलेबस में दो थ्योरी बताई गई हैं, दो थ्योरी पेपर्स बताए गए हैं, जिसमें से हम सेकंड पेपर यहाँ डिस्कस करने जा रहे हैं। सेकंड पेपर का यूनिट थर्ड, जिसमें से एक टॉपिक है आपका हिंदुस्तानी संगीत पद्धति के चालीस सिद्धांत। उस पर आज हम यहाँ आपको बताने जा रहे हैं। तो सबसे पहले बच्चों, ये जानना ज़रूरी है कि हमारे जो भारतीय संगीत है उसमें दो जो संगीत है, दो भाग उनकी पद्धतियाँ यहाँ प्रचलित हैं, जिसमें से दो संगीत की पद्धतियाँ प्रचलित हैं, जिसमें से एक है कर्नाटक संगीत, जिसको कि हम दक्षिण भारतीय संगीत भी बोलते हैं, और दूसरा है हिंदुस्तानी संगीत, जिसमें कि उसको उत्तर भारतीय संगीत पद्धति के नाम से हम जानते हैं। यही कारण है कि आज मैसूर, मद्रास और कर्नाटक को छोड़कर, क्योंकि हमारा उत्तर भारतीय जो संगीत है वो अपनी कुछ अलग विशेषताएँ रखती है, इसी के कारण आज जो मैसूर, मद्रास और कर्नाटक को छोड़कर शेष समस्त भारत में हिंदुस्तानी संगीत पद्धति प्रचलित है। यह पद्धति कुछ विशेष सिद्धांतों पर अवलंबित है। संगीत विद्यार्थियों को इन सिद्धांतों को अच्छी तरह से जान लेना चाहिए। श्री भातखंडे ने क्रमिक पुस्तक मालिका के पांचवें भाग में इन पद्धतियों को विस्तृत रूप से उनका उल्लेख किया है। उसी के आधार पर निम्नलिखित सिद्धांत दिए जा रहे हैं, जो यहाँ पर आप आ, जान सकेंगे, जिनमें से हम वन बाय वन आपको बताने जा रहे हैं। ये चालीस सिद्धांत हैं। पहला है हिंदुस्तानी यानी कि उत्तर भारतीय संगीत पद्धति की नींव बिलावल ठाट को शुद्ध थाट मानकर रखी गई है। यानी कि बिलावल थाट के स्वर ही शुद्ध स्वर सप्तक का निर्माण करते हैं। दूसरा है समस्त रागों का वर्गीकरण तीन भागों में किया गया है। औड़व यानी कि पाँच स्वरों के राग, जिनमें कि पाँच स्वरों का प्रयोग किया जाता है। दूसरा और षाड़व, जिसमें कि छह स्वरों के राग। और तीसरा है संपूर्ण, यानी कि जिन रागों में सातों स्वरों का प्रयोग होता है, ऐसे राग। तीसरा आता है पाँच स्वरों से कम का और सात स्वरों से अधिक का। कोमल तीव्र मिलाकर बारह स्वर। राग नहीं होता, यानी कि जिनमें पाँच स्वरों से कम होता है वो रागों के अंतर्गत नहीं आता है, और जिनमें सात स्वरों से अधिक स्वर होते हैं वो राग नहीं कहलाते। चौथा है औड़व, षाड़व और संपूर्ण। इनके आरोह अवरोह में उलट पुलट होने से नौ प्रकार के भेद माने जाते हैं, जिनका विवेचन इस पुस्तक में औड़व षाड़व भेद के अंतर्गत किया गया है। पांचवा, प्रत्येक राग में ठाट, आरोह अवरोह, वादी संवादी, समय और रंजकता, ये बातें होना आवश्यक होती हैं। सिक्स्थ, वादी संवादी स्वरों में प्राय चार स्वरों का अंतर होता है। वादी स्वर पूर्वांग में होता है तो संवादी स्वर उत्तरांग में होगा, और वादी स्वर उत्तरांग में होगा तो संवादी स्वर पूर्वांग में होगा। सेवेंथ है, वादी स्वर बदलकर शाम को गाए जाने बजाए जाने वाले राग को सुबह गाया बजाया जाने वाला राग बनाया जा सकता है। आठवां है, राग में सुंदरता लाने के लिए विवादी या वर्जित स्वर का भी किंचित प्रयोग किया जा सकता है।
नौवां, हर एक राग में एक वादी स्वर होता है, जिसका राग में विशेष ज़ोर रहता है। वादी स्वर के आधार पर ही पूर्व राग और उत्तर राग पहचाने जा सकते हैं। दसवां, इस पद्धति के राग सामान्यतः तीन वर्गों में विभाजित किए जा सकते हैं, जिनमें से पहला वर्ग है कोमल रे ध वाले राग, जिनमें कोमल रे ध स्वर लगते हैं वो राग। दूसरा है शुद्ध रे ध वाले राग और तीसरा है कोमल ग और निषाद, ग और नी वाले राग। जो संधि प्रकाश राग सूर्यास्त और सूर्योदय के समय गाए बजाए जाते हैं, वे अधिकांशतः प्रथम वर्ग में गाए बजाए जाते हैं या पाए जाते हैं। प्रातःकालीन संधि प्रकाश रागों में प्राय रे ध वर्जित नहीं होते तथा सायंकालीन संधि प्रकाश रागों में प्राय ग नी वर्जित नहीं होते। ग्यारहवां, इस पद्धति में मध्यम स्वर महत्वपूर्ण माना जाता है। इसे अर्धदशक स्वर अर्धदशक स्वर कहा जाता है क्योंकि इससे दिन रात के रागों को गाने बजाने का समय इससे निर्धारित होता है। बारहवां, जिन रागों में ग और नी मतलब कि गंधार और निषाद कोमल लगते हैं, वे दोपहर या आधी रात को ही अधिकतर गाए बजाए जाते हैं। तेरहवां, संधि प्रकाश रागों के बाद प्राय रे, म, ध और निषाद शुद्ध लगने वाले राग गाए व बजाए जाते हैं। चौदहवां, षड्ज, मध्यम और पंचम, ये तीन स्वर प्राय दिन और रात्रि के तीसरे प्रहर के रागों में अपना विशेष महत्व से रखते हैं।
पंद्रवा, तीव्र मध्यम अधिकतर रात्रि के रागों में ही पाया जाता है। दिन के रागों में यह स्वर कम दिखाई देता है। सोलवा, सा, म और प, ये स्वर पूर्वांग और उत्तरांग इन दोनों भागों में ही होते हैं। अतः जो राग प्रत्येक समय सार्वकालिक गाए बजाए जाने वाले राग हो, वाले होते हैं, इनमें इन तीन स्वरों में से एक वादी होता है। सत्रहवां है मध्यम और पंचम। ये दोनों स्वर एक साथ किसी भी राग में वर्जित नहीं होते, यानी कि एक साथ ये स्वर कभी भी दोनों एक साथ वर्जित नहीं होंगे। पंचम वर्जित होगा तो मध्यम मौजूद होगा और मध्यम वर्जित होगा तो पंचम मौजूद रहेगा। अठारहवां, किसी भी राग में षड्ज स्वर वर्जित नहीं होता, यानी षड्ज स्वर कभी भी किसी भी राग में वर्जित नहीं होगा, मतलब वो हमेशा रहेगा। उन्नीसवां, रागों में प्राय एक ही स्वर के दो रूप, कोमल और तीव्र, यानी पास पास नहीं आने चाहिए, किंतु ललित इत्यादि कुछ राग इस नियम के अपवाद हैं। बीसवां हम यहाँ बताने जा रहे हैं, अपने नियत समय पर गाने और बजाने से ही राग सुंदर लगता है, किंतु राग दरबार तथा स्टेज यानी रंगमंच पर यह नियम शिथिल भी हो जाता है, यानी कि ऐसा बहुत जो है वो कि कम हमको शिथिल दिखाई देता है। यहाँ आज हमने आपको 20 पॉइंट्स यानी कि 20 जो सिद्धांत, इस सिद्धांत में से 20 हमने पॉइंट्स आपको बताए कि उसमें क्या-क्या विशेषताएँ होनी चाहिए संग, उत्तर भारतीय संगीत पद्धति के अंतर्गत, जिनमें से हम आपको आगे के जो विशेषताएँ हैं वो दूसरे उसमें शेयर करेंगे। धन्यवाद।